Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे 2018 का Contemporary Indian Education का आपका पेपर CRSU University का। तो जैसा कि आपको पता है कि पाँच आपके क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होते हैं, चार यूनिट्स होती है जिसमें से एक एक क्वेश्चन आपको लेना होता है और एक आपका कंपलसरी क्वेश्चन होता है। तो ये आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है ये कंपलसरी क्वेश्चन है जिसके आपके चार पार्ट्स हैं और हर पार्ट आपका चार नंबर का है, ठीक है। और मैंने बाकी पेपर में डिस्कस करते टाइम भी आपको बताया कि ये जो चार नंबर के पार्ट्स हैं इनको आपको चार शीट में भरना है हर एक पार्ट को। और ये जो बाकी क्वेश्चन है वो सिक्सटीन मार्क्स के हैं, उनके लिए आप एट शीट्स में अपना आंसर लिखें। शीट को ऑलरेडी डिवाइड करके चलो, आपको अपना क्लियर रहेगा कि कितने पेजेस में कितने आंसर करने हैं और आपका आंसर प्रॉपरली अटेम्प्ट होता चला जाएगा। क्लियर? तो जो अभी की स्कीम है यानी कि 2022, उसके अकॉर्डिंग आप एनी फोर क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो, यानी कि आपको हर यूनिट में से एक क्वेश्चन चूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी दो यूनिट सेलेक्ट करके उसमें से आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। तो ये आपके लिए एक फ़ायदे वाली बात है, यानी कि आप सिर्फ आधा पार्ट करके आप अपने अच्छे से पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हो। तो क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार क्या है आपके फर्स्ट यूनिट यानी जो कंपल्सरी वाले क्वेश्चन है वो है, first is difference between fundamental rights and duties. First unit का क्वेश्चन है ये आपका, और आपको अगर इसका आंसर चाहिए हो तो मैंने प्लेलिस्ट सेक्शन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। प्लेलिस्ट में आपको इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएँगे। सारी यूनिट्स अपलोडेड हैं, सभी टॉपिक्स अपलोडेड हैं, आप टॉपिक वाइज सर्च करके अपना काम चला सकते हैं। Next question is four objectives of national curriculum framework 2005। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, 2016 में ये 16 नंबर का क्वेश्चन बनकर आया था और अभी देखो ये आपका चार नंबर का क्वेश्चन बन के आया है। फिर है आपका three language formula, then is democracy and education. तो आपको इनको शॉर्ट नोट वाले क्वेश्चन है, आप बस पॉइंट्स बनाएँगे और थोड़ा थोड़ा लिखेंगे ही ना, इसी में आपके चार पेज फिल हो जाएँगे, ठीक है। आगे पीछे मिला के चार पेज करने हैं। फिर यूनिट वन में से आपके पास दो क्वेश्चन है जिनमें से कोई एक अटेम्प्ट करना होता है, लेकिन अभी आप दोनों भी अटेम्प्ट कर सकते हैं अगर आपको दोनों आते हैं तो। तो आपका फर्स्ट है explain the policies, acts and provisions related to education, मतलब education से रिलेटेड सारी पॉलिसीज़ और प्रोविजंस के बारे में आपको बताना है, ठीक है। इसमें आपका सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन है, आप इसका आंसर आपको मिल जाएगा फर्स्ट यूनिट के अंदर। आपको अगर बुक से पढ़ना है बुक से भी पढ़ सकते हो, और अगर आपको वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में आप जाकर सभी टॉपिक की वीडियो देख सकते हैं। Next is what is right to education act 2009, उसके बारे में आपको लिखना है, उसके मेन फीचर्स के बारे में। उसके बाद नेशनल education पॉलिसी 1986, ये तो आपका 2017 में भी क्वेश्चन आया है और 18 में भी, तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। उसके बाद what is the programme of action, ये जो प्रोग्राम ऑफ एक्शन है ना, ये शॉर्ट नोट में आपका पी ओ ए सिर्फ इतना लिखा हुआ भी आ सकता है, तो उसमें आपको प्रोग्राम ऑफ एक्शन के बारे में ही बताना है, ठीक है। इसको आपको डिटेल में लिखना है, वहाँ आपका चार नंबर का बनेगा क्वेश्चन, बस इतना फ़र्क रहेगा। उसके बाद है what is universalisation of elementary education, और उसको डिटेल में एक्सप्लेन करो। Next is L P G. L P G को बच्चे समझ नहीं पाते कि ये क्वेश्चन क्या है। असल में ये क्वेश्चन क्या है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, इस नाम से आपको एक टॉपिक मिलेगा यूनिट थ्री के अंदर, और अगर आपको बुक में नहीं मिलता तो मैंने भी इसकी वीडियो डाली, आप उसमें भी देख सकते हैं। तो ये बेसिकली इस चीज़ की बात कर रहे हैं, एलपीजी मतलब है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। तो एलपीजी को समझ के कहीं लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस मत कराना, तो ये आपका क्वेश्चन है यहाँ पर। उसके बाद है what do you understand by integration between education and technology, ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, किसी को नहीं भी आता तो आप बना कर लिख सकते हैं कि education और टेक्नोलॉजी में क्या आपस में मेलजोल है। उसके बाद what do you mean by new education reforms, describe their impact on education. तो ये है आपके कौन से ईयर के क्वेश्चन, 2018 के क्वेश्चंस, जो कि आपको हेल्प करेंगे आपके 2022 को पेपर के पेपर में। क्यों? क्योंकि previous year questions ही most of the time repeat होते हैं, या आपके आप इनको as a important questions consider कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो then don't forget to like the video and subscribe to our channel and also press the bell icon to get instant notifications of all our videos. That's all, thank you.